वीडियो में दोस्तों हम लोग बात करेंगे Dream11 ECC international T10 के दोस्तों आज के सेकेंड मैच के बारे में। दोस्तों सेकेंड मैच इटली और दोस्तों इंग्लैंड 11 के बीच खेला जाएगा। बता दूं दोस्तों यह मैच शाम को पाँच बजे से स्टार्ट होगा, ध्यान रखिएगा, ठीक ना। इस वीडियो में सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा दोनों टीमों का दोस्तों अभी तक टूर्नामेंट में कैसा परफॉर्मेंस रहा है। फिर दोस्तों इसी के अकॉर्डिंग हम लोग आज का दोस्तों कॉम्बिनेशन बनाएंगे इस मैच से रिलेटेड। साथ ही साथ दोस्तों बता दूं मैं आपको इस वीडियो में ऐसे दो तीन प्लेयर बताने वाला हूँ जो दोस्तों आपके लिए स्मॉल लीग और साथ ही साथ ग्रैंड लीग में बहुत इंपॉर्टेंट होने वाले हैं, जिनका दोस्तों सिलेक्शन परसेंटेज 10 से भी कम है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, वीडियो इंपॉर्टेंट है, पूरा वॉच जरूर कीजिएगा। और एक और बात का दोस्तों ध्यान रखिएगा, जो दोस्तों मैं आपको वीडियो में कॉम्बिनेशन बताऊंगा फाइनल कॉम्बिनेशन, उसमें दोस्तों टॉस के बाद दोस्तों मैं उसमें एक से दो चेंज जरूर करूंगा, ठीक ना। तो मेरा जो फाइनल कॉम्बिनेशन रहेगा वो दोस्तों मैं आपके साथ टेलीग्राम पे प्रोवाइड करूंगा टॉस के बाद। तो यदि दोस्तों आप नए हो और फर्स्ट टाइम वीडियो देख रहे हो तो दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को जरूर वॉच कीजिएगा। लिंक आपको दोस्तों टेलीग्राम चैनल का नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएगा। वहां से दोस्तों आप टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लेना और जो भी दोस्तों मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूं उसी के साथ दोस्तों आप कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और विन करना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो दोस्तों आप यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। नेक्स्ट वीडियो आज के ही थर्ड टी टेन मैच का रहने वाला है, तो दोस्तों मिस नहीं करना। अब बात कर लेते हैं दोस्तों इटली और दोस्तों इंग्लैंड के मैच में हम लोग कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो दोस्तों सबसे पहले मैं आपको दोनों टीमों का परफॉर्मेंस बता देता हूं, अभी तक दोस्तों टूर्नामेंट में कैसा रहा है उसके अकॉर्डिंग दोस्तों आज के मैच में हम लोग अपना कॉम्बिनेशन बनाएंगे। तो बात कर ले दोस्तों सबसे पहले इटली टीम के बारे में। तो दोस्तों इटली की टीम ने अभी तक टूर्नामेंट में टोटल दस मैच खेले हैं। दस मैच में दोस्तों इसकी टीम ने अभी तक सात मैच विन किया और तीन मैच दोस्तों इन्होंने लॉस किया। और ध्यान रखिएगा ये जो तीन मैच है दोस्तों, दो मैच तो इन्होंने कल ही लॉस किया है। वहीं बात करें दोस्तों इंग्लैंड टीम के बारे में, तो इंग्लैंड की टीम ने अभी तक टूर्नामेंट में बहुत ज़्यादा मैच नहीं खेला है, दो ही मैच इन्होंने खेला है, लेकिन दो के दोनों मैच दोस्तों इन्होंने लॉस किया और ये भी दोस्तों दोनों मैच कल के दिन ही लॉस किया है। तो ध्यान रखिएगा दोनों ही टीमों का दोस्तों रिसेंट परफॉर्मेंस उतना बेटर नहीं है। तो ऐसे मैच में दोस्तों मैं हमेशा आपको बताता हूँ, एक बार मैं फिर से बता रहा हूँ आपको दोस्तों ज़्यादा ट्राई नहीं करना है। स्मॉल लीग में छः पाँच का कॉम्बिनेशन, लेकिन ग्रैंड लीग में सात चार का कॉम्बिनेशन दोस्तों ऐसे मैच में जरूर ट्राई कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों देखो दोनों ही टीम दोस्तों अच्छी टीम है, लेकिन रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है। तो मान के चलो दोस्तों यदि आप ग्रैंड लीग में इटली को फेवर करते हो या दोस्तों इंग्लैंड को फेवर करके एक टीम बनाते हो जिसमें दोस्तों आप सात चार का कॉम्बिनेशन बनाते हो, तो दोस्तों बता दो यदि दोस्तों इटली की टीम एक तरफा विन करेगी तो दोस्तों आपका ये कॉम्बिनेशन बेस्ट हो जाएगा। यदि दोस्तों आप इंग्लैंड को फेवर किए हो ग्रैंड लीग में और इंग्लैंड की टीम दोस्तों एक तरफा विन करती है तो दोस्तों सात चार का कॉम्बिनेशन ग्रैंड लीग में आपके लिए बहुत अच्छा हो सकता है। तो ये चीज़ को ध्यान में रखिएगा। मैं दोस्तों अभी तो छः पाँच का कॉम्बिनेशन आपको बताऊंगा, स्मॉल लीग के लिए, जिसमें दोस्तों मैं इटली टीम को फेवर कर रहा हूँ, क्योंकि देखो इटली टीम के पास जो बैटिंग सेक्शन है और दोस्तों इनके जो बॉलर है ना बहुत ही कमाल के है। लेकिन दोस्तों इंग्लैंड टीम भी स्ट्रॉन्ग टीम है, ध्यान रखिएगा। इनके दोस्तों एक दो प्लेयर यदि चल गए ना तो दोस्तों मैच एक तरफा इंग्लैंड को विन करवा देंगे। ये चीज़ दोस्तों मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा। बात कर ले दोस्तों पिच के बारे में, तो दोस्तों आज का जो पिच रहेगा वो बैलेंस पिच रहेगा। बैट्समैन, अच्छे बैट्समैन जो दोस्तों टॉप ऑर्डर में आते हैं उन्हें टीम में जरूर रखिएगा। बॉलर में दोस्तों ऐसे बॉलर जो दोस्तों डेथ में आते हो और साथ ही साथ जिनका रिसेंट फॉर्म अच्छा हो उन्हें दोस्तों जरूर ट्राई कीजिएगा स्मॉल लीग में। और साथ ही साथ एक स्पिनर आप स्मॉल लीग में भी रख सकते हो, ग्रैंड लीग में भी ट्राई कर सकते हो। ये तीनों चीज़ दोस्तों आगे मैं आपको वीडियो में बताऊंगा कॉम्बिनेशन बताने समय कि दोस्तों आप किस बैट्समैन को रख सकते हो, कौन से बॉलर आज के मैच में दोस्तों डेथ ओवर में बॉलिंग करेंगे और किस स्पिनर के साथ दोस्तों आज के मैच में आप स्मॉल लीग में भी जा सकते हो और ग्रैंड लीग में भी जा सकते हो। बात कर ले दोस्तों एवरेज स्कोर के बारे में, तो दोस्तों देखो दोनों ही टीमों का बैटिंग लाइनअप देखो तो ठीक ठाक है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है, लेकिन मुझे जहाँ तक लग रहा है दोस्तों यदि इटली की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो एवरेज स्कोर दोस्तों आपका 90 और 110 के बीच में रहेगा। लेकिन दोस्तों यदि इंग्लैंड की टीम बैटिंग फर्स्ट करती है और दोस्तों इनके जो एक दो प्लेयर है जिनका अभी रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है, लेकिन बाई चांस भी दोस्तों वो चल गए ना तो दोस्तों इस मैच में बहुत अच्छा स्कोर आपको लगते हुए दिख सकता है। ये चीज़ भी दोस्तों मैं आगे आपको वीडियो में बताऊंगा मैं किस प्लेयर के बारे में बात कर रहा हूं। चलिए अब हम लोग बात कर ही लेते हैं दोस्तों इस मैच में कॉम्बिनेशन कैसे बनाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों हम लोग विकेट कीपिंग सेक्शन से। विकेट कीपिंग सेक्शन में दोस्तों आपको ज़्यादा सोचना ही नहीं है। आप दोस्तों लिकन को अपने सभी कॉम्बिनेशन में ट्राई कर लेना, क्योंकि ये देखो ओपनिंग आता है और साथ ही साथ दोस्तों रिसेंट फॉर्म भी अच्छा है और साथ ही साथ हार्ड हिटर बैट्समैन है दोस्तों, सिक्स के लिए ये जाने जाते हैं। तो मेरे दोस्तों फर्स्ट प्रेफरेंस ये रहेंगे। सेकेंड प्रेफरेंस दोस्तों आप किसी को देना चाहते हो तो नीचे से टी केट्स को दे सकते हो। अभी तक दोस्तों एक ही मैच खेले, लेकिन उस मैच में दोस्तों इन्होंने चौदह रन का स्कोर किया था और मुझे दोस्तों काफ़ी अच्छे लगे थे। तो यहाँ पे दोस्तों टी केट्स को आप जीएल में ट्राई करना और स्मॉल लीग में दोस्तों आप लिकन के साथ जा सकते हो और ग्रैंड लीग में भी दोस्तों आप लिकन के साथ जा सकते हो, लेकिन थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हो तो टी केट्स को ट्राई करना। अदर दोस्तों जो दो ऑप्शन है ना, देखो रीला गोडागे का दोस्तों बैटिंग आने वाला नहीं है, वही दोस्तों नागबी का आप यदि परफॉर्मेंस देखो पूरे टूर्नामेंट में तो दोस्तों बहुत ज़्यादा खराब रहा है। तो डेट्स वाई दोस्तों मैं दोनों को ड्रॉप कर रहा हूं और दोस्तों लिकन को अपने टीम में रख रहा हूं। बात कर ले दोस्तों बैटिंग सेक्शन से, तो बैटिंग सेक्शन से first pick B Singh, Italy team के दोस्तों कैप्टन है, बॉलिंग बैटिंग दोनों करते हैं और दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आएंगे और एक से दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करते हैं तो आपके लिए अच्छे और दोस्तों शानदार पिक रहेंगे, टीम में जरूर ट्राई कीजिएगा। फिर नीचे से दोस्तों आपको एक कार्लर का ऑप्शन दिख रहा है। कल के मैच में दोस्तों फर्स्ट मैच इन्होंने खेला, सेकेंड मैच दोस्तों इन्होंने नहीं खेला। यदि दोस्तों टीम इन्हें मौका देती है तो दोस्तों आप इन्हें जीएल में जरूर ट्राई करना। बैट्समैन अच्छे हैं और दोस्तों साथ ही साथ बॉलिंग भी करते हैं, लेकिन कल के फर्स्ट मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग से भी परफॉर्मेंस नहीं किया और साथ ही साथ दोस्तों बैटिंग से जीरो रन स्कोर किया। तो, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, खेलेंगे तो एक दो कॉम्बिनेशन में दोस्तों आप ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना, क्योंकि इनका जो रिकॉर्ड है ना काफ़ी अच्छा है, ये बात का ध्यान रखिएगा।
बात कर ले दोस्तों नीचे से टी बेवन, देखो इंग्लैंड के दोस्तों यदि इंग्लैंड को ये मैच जीतना है ना तो टी बेवन और साथ ही साथ एच वार्ड, यदि दोस्तों ये दोनों बैट्समैन ये स्कोर करेगा तभी दोस्तों इंग्लैंड जीतेगा, ठीक ना। ध्यान रखिएगा यदि आप ग्रैंड लीग में इंग्लैंड को टोटल फेवर करके दोस्तों टीम बना रहे हो ना तो उस टीम में टी बेवन, एच वार्ड और दोस्तों इधर से लिकन, ये तीनों को ही दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन बनाना। डेफिनेटली दोस्तों आपका ग्रैंड लीग का रैंक बहुत अच्छा आएगा। ये चीज़ दोस्तों मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया हूँ, जिसे दोस्तों आगे आपको वीडियो समझने में क्लियर रहेगा, ठीक ना। अभी के लिए दोस्तों मैं बेवन को टीम में नहीं रख रहा हूँ क्योंकि दोस्तों इनका रिसेंट फॉर्म मुझे उतना खास नहीं लगा है, लेकिन ध्यान रखिएगा खिलाड़ी अच्छे, आप दोस्तों ट्राई कर सकते हो। मैं दोस्तों बैटिंग सेक्शन में इटली के मैक्सिमम प्लेयर को ट्राई करूँगा, जैसे नीचे से आर संधू दोस्तों ये ओपनिंग करने आते हैं, तो आप इनका परफॉर्मेंस देखो पूरे टूर्नामेंट में तो काफ़ी अच्छा रहा है। तो दोस्तों मेरे सेकंड प्रीफरेंस दोस्तों आर संधू रहेंगे। और थर्ड प्रीफरेंस में दोस्तों मैं नीचे से यू गुज्जर के साथ जा रहा हूँ, जो दोस्तों फर्स्ट राउंड बैटिंग करने आते हैं और साथ ही साथ दोस्तों दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, तो आपके लिए एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं। और जब भी दोस्तों ये बॉलिंग करते हैं ना दोस्तों ये डेथ में बॉलिंग करने आते हैं, तो इसलिए और इंपॉर्टेंट हो जाते हैं इस मैच में। लेकिन दोस्तों जैसा मैंने बोला उस बात का ध्यान रखिएगा, एच वार्ड और दोस्तों बैबेन आपके लिए अच्छे पिक रहेंगे स्मॉल लीग ग्रैंड लीग दोनों में। यदि दोस्तों आप इंग्लैंड को हल्का सा भी फेवर कर रहे हो तो टीम में जरूर ट्राई करना, लेकिन मैं दोस्तों इसलिए ड्रॉप कर रहा हूँ, इनका दोस्तों रिसेंट फॉर्म मुझे खास नहीं लगा है। फिर नीचे से एक और दोस्तों इंग्लैंड के अच्छे और हार्ड हिटर बैट्समैन रहेंगे दोस्तों इस मैच में ई काले। ई काले को दोस्तों मैं अपने स्मॉल लीग टीम में रखना चाहूँगा। यदि दोस्तों इनका बैटिंग लाइनअप वन टू थ्री में दिख जाए ना तो दोस्तों ये मैं मैं अपने स्मॉल लीग टीम में रखूँगा। और इनको यदि आप रखना चाहते हो तो आप क्या करना, ऊपर से आर संधू को ड्रॉप करके इनको रख लीजिएगा, ठीक ना। यदि दोस्तों इनका बैटिंग पोजीशन वन टू थ्री में हो तब। बात कर ले दोस्तों ऑलराउंडर सेक्शन से, कालू गामे आपके सभी कॉम्बिनेशन में होने चाहिए, ए सभी सभी कॉम्बिनेशन में होने चाहिए। कालू गामे दो ओवर कंप्लीट बॉलिंग करेंगे, एक ओवर दोस्तों पावर प्ले में करेंगे, एक ओवर दोस्तों ये डेथ में करते हैं। साथ ही साथ दोस्तों ये आपको बैटिंग से भी पॉइंट देंगे। ध्यान रखिएगा यदि दोस्तों इटली की टीम का स्टार्टिंग में एक दो विकेट जल्द से जल्द गिर जाता है तो दोस्तों उस टीम में आपके लिए कालू गामे कैप्टन वाले पिक बन जाएंगे। तो दोस्तों यदि आप ग्रैंड लीग में ऐसा कॉम्बिनेशन बना रहे हो जिसमें दोस्तों आप इटली के टॉप ऑर्डर को ड्रॉप कर रहे हो तो उस टीम में कालू गामे को ही कैप्टन बनाइएगा, ठीक ना। फिर नीचे दोस्तों ए सफी, ए सफी को दोस्तों मैं इसलिए टीम में रख रहा हूँ, सबसे प्लस पॉइंट दोस्तों ये ओपनिंग करेंगे और साथ ही साथ दोस्तों एक से दो ओवर बॉलिंग करते हैं, और जब भी दोस्तों ये बॉलिंग करते हैं इन्हें विकेट मिल जाता है तो ड्रॉप करेंगे। और दोस्तों यदि मान के चलो सामने वाले के टीम में होंगे और मान के चलो दोस्तों ये बैटिंग से फ्लॉप हो जाते हैं लेकिन बॉलिंग से एक दो विकेट दे दिए तो आपके लिए दोस्तों रिक्सी पिक रहेंगे क्योंकि इनका सिलेक्शन परसेंटेज बहुत ज़्यादा है। तो राइट now दोस्तों मैं अपने टीम में रखना चाहूँगा। फिर दोस्तों आप नीचे से इंग्लैंड के दोनों ऑलराउंडर को अपने टीम में जरूर रखिएगा, एक तो हो गए रिस्टन और दोस्तों नीचे से एसपेरी, दोनों ही दोस्तों डेथ में बॉलिंग करते हैं और दोनों ही दोस्तों अच्छे प्लेयर है, बैटिंग से भी आपको डेफिनेटली स्कोर करके देंगे। और ए रिस्टन तो दोस्तों इंग्लैंड टीम के कैप्टन भी है, तो अच्छे पिक रहेंगे दोस्तों, ये दोनों को ड्रॉप मत करना, ठीक ना।
राइट नाउ दोस्तों मैं दोनों को टीम में रख रहा हूँ। फिर नीचे से दोस्तों पी फ्रांडो को सिर्फ और सिर्फ जीएल में ट्राई करना। स्मॉल लीग में दोस्तों मैं इसलिए नहीं बोल रहा हूँ क्योंकि इनका जो बैटिंग पोजीशन रहता है कभी दोस्तों सेवन राउंड कभी दोस्तों एट राउंड आता है, तो ऐसे में दोस्तों आपके लिए कुछ खास ऑप्शन नहीं रहेंगे स्मॉल लीग में, बट जीएल में रख सकते हो। यदि दोस्तों इटली की टीम का एक दो विकेट दोस्तों स्टार्टिंग में ही गिर जाता है तब दोस्तों जीएल में आपके लिए पी फ्रांडो अच्छे ऑप्शन बन सकते हैं। फिर दोस्तों एक और मैं नीचे से लास्ट ऑप्शन बताता हूँ जे चौहान का। दोस्तों ये बॉलर मुझे काफ़ी पसंद आया है। कल के मैच में दोस्तों इन्होंने काफ़ी अच्छा बॉलिंग किया है। फर्स्ट मैच दोस्तों इनका उतना अच्छा नहीं किया था, लेकिन सेकेंड मैच में दोस्तों यदि आपने इनका बॉलिंग देखा होगा तो दोस्तों आपको भी मालूम है काफ़ी अच्छा इन्होंने बॉलिंग किया था। लेग स्पिन बॉलिंग कराते हैं दोस्तों, विकेट टू विकेट बॉल डालते हैं। यदि दोस्तों बैट्समैन मिस करता है तो एलबीडब्ल्यू नहीं तो बोल्ड। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों इस खिलाड़ी पे ग्यारह परसेंट सिलेक्शन है। मैं मे बी दोस्तों टॉस के बाद इन्हें अपने टीम में भी रख सकता हूं, तो ध्यान रखिएगा। एक बार दोस्तों मैं फिर से मार्क कर देता हूं इस खिलाड़ी के बारे में, ठीक ना। बात कर ले दोस्तों बॉलिंग सेक्शन से, तो फर्स्ट पिक दोस्तों इस मैच में आपके लिए रहेंगे जी सिंह। जी सिंह को दोस्तों आप ट्राई जरूर करना है स्मॉल लीग में। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप रिस्क लेना चाहते हो तो इन्हें आप ड्रॉप भी कर सकते हो, लेकिन स्मॉल लीग में दोस्तों हम लोग रिस्क नहीं लेंगे क्योंकि देखो इनका सिलेक्शन परसेंटेज काफ़ी हाई है और साथ ही साथ दोस्तों परफॉर्मेंस भी पूरे ऑल ओवर टूर्नामेंट में काफ़ी अच्छा रहा है। तो राइट नाउ दोस्तों मैं टीम में रख रहा हूं, लेकिन ग्रैंड लीग में दोस्तों आप ड्रॉप कर सकते हो यदि आप इंग्लैंड टीम को फेवर करके टीम बना रहे हो, ठीक ना। फिर नीचे से दोस्तों आपके लिए इंग्लैंड के अच्छे बॉलर दोस्तों एक गोडसेल का ऑप्शन है। देखो स्मॉल लीग टीम में आप क्या कर सकते हो, देखो ए रसेल और ए गोडसेल दोनों ही दोस्तों अच्छे बॉलर है, लेकिन आप दोनों को स्मॉल लीग में ट्राई मत करना। ग्रैंड लीग में दोस्तों आप दोनों को ट्राई कर सकते हो यदि दोस्तों आप इंग्लैंड टीम को फेवर करके टीम बना रहे हो, लेकिन ध्यान रखिएगा स्मॉल लीग में दोनों दोस्तों यदि आप टीम में रखोगे तो रिस्क ही रहेंगे। तो अभी के लिए दोस्तों मैं एक गोडसेल को रख रहा हूँ। रीजन क्या है दोस्तों, ये डेथ में बॉलिंग करते हैं। ए रसेल दोस्तों डेथ में बॉलिंग नहीं करते, पावर प्ले और दोस्तों आपको सेवन नंबर दोस्तों ओवर बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे। तो मैं थोड़ा सा दोस्तों एक गोडसेल को प्रेफर कर रहा हूँ। अदरवाइज दोस्तों दोनों का दोस्तों परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है दोस्तों टी ट्वेंटी में, ध्यान रखिएगा। गोडसेल का बात करें तो दोस्तों देखो अभी तक सत्रह मैच इन्होंने खेला है टी ट्वेंटी में और इन्होंने आपको उन्नीस विकेट प्रोवाइड किए हैं। वहीं दोस्तों बात करें ए रसेल का, तो दोस्तों ए रसेल ने अभी तक चौदह मैच खेले टी टेन में और उन्नीस विकेट आपको प्रोवाइड कर चुके हैं। तो परफॉर्मेंस दोनों का अच्छा रहा है, लेकिन क्योंकि हम लोग इटली टीम को फेवर कर रहे हैं दोस्तों स्मॉल लीग में, इसलिए दोस्तों मैं ड्रॉप किया हूं। फिर नीचे से दोस्तों इस मैच में अब्बास खेलेंगे तो दोस्तों मेरे फर्स्ट प्रेफर अब्बास रहेंगे, लेकिन लास्ट मैच इन्होंने नहीं खेला था तो इसलिए दोस्तों मैं अभी के लिए इन्हें नहीं रख रहा हूं टीम में, लेकिन ध्यान रखिएगा यदि दोस्तों ये बंदा खेलता है तो मेरे टीम में हंड्रेड परसेंट होगा। फिर नीचे से अभी के लिए दोस्तों मैं अनिक और एच अली के साथ जा सकता हूँ। अभी के लिए दोस्तों मैं प्रेफर करूँगा अनिक को, क्योंकि ये आपको बैटिंग से भी पॉइंट देते हैं और बॉलिंग तो दो ओवर करेंगे। अदरवाइज दोस्तों आप एच अली के भी साथ जा सकते हो, ये भी अच्छे बॉलर है, परफॉर्मेंस काफ़ी अच्छा रहा है टूर्नामेंट में और दोस्तों ये डेथ बॉलर है, ये डेथ में बॉलिंग करते हैं दोस्तों मैक्सिमम टाइम दोस्तों एच अली आपको डेथ में बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे कालू गामे के साथ। तो ध्यान रखिएगा डेथ बॉलर है, टीम में रखना चाहते हो तो रख सकते हो, ठीक। अब बात कर ले दोस्तों कैप्टन वाइस कैप्टन, तो मैं आपको स्टार्टिंग से बताता हूँ। देखो स्मॉल लीग हो या ग्रैंड लीग हो, मैं चाहूँगा दोस्तों आप लिंसन को कम से कम स्मॉल लीग में बीसी करना और ग्रैंड लीग में एक कैप्टन करके टीम बनाना।
अभी तक दोस्तों परफॉर्मेंस उतना उतना अच्छा नहीं आया, लेकिन मुझे उम्मीद है दोस्तों ये खिलाड़ी काफ़ी अच्छा आपको परफॉर्म करके देगा, ठीक ना। फिर नीचे से बी सिंह अच्छे ऑप्शन रहेंगे बीसी के लिए, क्योंकि ओपनिंग करने आते हैं और एक से दो ओवर दोस्तों बॉलिंग भी करते हैं। यू गुज्जर को दोस्तों ग्रैंड लीग में कैप्टन वाइस कैप्टन जरूर कीजिएगा। स्मॉल लीग में दोस्तों मैं नहीं कर रहा हूँ, देखो जनता ने इन्हें जरूर किया है, छब्बीस परसेंट जनता ने इन्हें दोस्तों कैप्टन किया है, लेकिन दोस्तों मैं रिकमेंड करूंगा ग्रैंड लीग में ज़्यादा अच्छे चॉइस रहेंगे। स्मॉल लीग में बैटिंग थोड़ा सा नीचे आता है और दोस्तों ऐसा नहीं है कि सभी मैच में ये बॉलिंग करते हैं, टीम दोस्तों कभी कभी इन्हें बॉलिंग नहीं देती है, तो इसलिए दोस्तों मैं कैप्टन के लिए प्रेफर नहीं करूंगा, बीसी के लिए अच्छे ऑप्शन रहेंगे। आर सिंह संधू को दोस्तों आप ग्रैंड लीग में कैप्टन कर सकते हो। रीजन क्या है दोस्तों, ओपनिंग करते हैं। यदि दोस्तों ओपनिंग से आपको 50 रन स्कोर कर दिए तो आपके लिए दोस्तों ग्रैंड लीग में अच्छे पिक रहेंगे, लेकिन स्मॉल लीग में रिक्सी पिक रहेंगे। स्मॉल लीग में दोस्तों कैप्टन बीसी आपको नहीं करना है, ठीक ना। कालू गामे दोस्तों हंड्रेड परसेंट आप स्मॉल लीग में कैप्टन बीसी कर सकते हो, बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं, डेथ में बॉलिंग करेंगे और साथ ही साथ आपको टॉप ऑर्डर में बैटिंग करने आएंगे और डेफिनेटली दोस्तों आपको ये पॉइंट देंगे फैंटेसी में, तो अच्छे ऑप्शन रहेंगे। ए साफी अच्छे ऑप्शन रहेंगे स्मॉल लीग में बीसी के लिए, ग्रैंड लीग में कैप्टन के लिए। रीजन क्या है दोस्तों, ए साफी मैक्सिमम मैच में ओपनिंग करते हैं आर सिंह संधू के साथ और ए साफी दोस्तों आपको एक से दो ओवर बॉलिंग भी कर सकते हैं, ध्यान रखिएगा। कल के मैच में दोस्तों इन्होंने बॉलिंग भी किया था और विकेट भी आपको प्रोवाइड किए थे, तो ये चीज़ को ध्यान में रख के आप दोनों को कैप्टन बीसी करना, ठीक ना। यदि दोस्तों इंग्लैंड टीम को आप प्रेफर कर रहे हो तो रिस्टन आपके लिए अच्छे चॉइस रहेंगे बीसी के लिए, कैप्टन के लिए मैं नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन आप इन्हें बीसी कर सकते हो क्योंकि बॉलिंग बैटिंग दोनों से आपको पॉइंट देंगे। वहीं दोस्तों एस प्लेयर्स को मैं नहीं बोलूंगा कैप्टन बीसी के लिए, आप बस दोस्तों टीम में रख लीजिएगा। बॉलिंग सेक्शन से मुझे दोस्तों उतने खास ऑप्शन नहीं लगते हैं कैप्टन बीसी के लिए, ठीक ना। जो दोस्तों मैंने आपको ऊपर में बताया, बस दोस्तों ध्यान रखिएगा। और यदि दोस्तों मैं एक बार फिर से बता रहा हूँ, इंग्लैंड टीम को प्रेफर कर रहे हो तो दोस्तों जो मैंने आपको बैटिंग सेक्शन से दो ऑप्शन बताए थे, एक दोस्तों एच वार्ड और दोस्तों एक मैंने जो बताया था आपको टी ब्रेविस का, उन्हें दोस्तों आप टीम में जरूर रखिएगा यदि दोस्तों इंग्लैंड टीम को आप फेवर कर रहे हो, और कैप्टन बीसी भी दोस्तों आप उन्हीं को कीजिएगा। अभी के लिए दोस्तों ये मेरा टीम फाइनल है। कैप्टन दोस्तों मैं जाऊंगा अभी के लिए कालूगामे के साथ और वाइस कैप्टन ए साफी के साथ जाऊं। लेकिन दोस्तों टॉस के बाद यदि मुझे इसमें दोस्तों कोई चेंजेस करना होगा और यदि दोस्तों इंग्लैंड की टीम फर्स्ट बैटिंग करती है तो दोस्तों मैं बैटिंग सेक्शन से, जैसा मैंने आपको वीडियो में भी बताया, एक चेंजेस करूंगा। आर सिंह संधू के जगह दोस्तों मैं किसी भी इंग्लैंड बैट्समैन को टीम में रखना चाहूँगा। तो फाइनल टीम दोस्तों मैं आपको टेलीग्राम पे प्रोवाइड कर दूंगा। यदि दोस्तों अभी तक आपने टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हो तो कर लीजिएगा, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन सेक्शन में भी मिल जाएगा, साथ ही साथ दोस्तों कमेंट सेक्शन में भी फर्स्ट कमेंट पिन किया हुआ मिल जाएगा, वहां से दोस्तों ज्वाइन कर लीजिएगा। और जो भी मैं फाइनल कॉम्बिनेशन प्रोवाइड करूँ उसी के साथ दोस्तों कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना और दोस्तों विन करना, ठीक ना। और साथ ही साथ दोस्तों अभी तक आपने यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों यूट्यूब चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना, और सब्सक्राइब करने के बाद दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन का घंटी जरूर बजा दीजिएगा, जिससे दोस्तों आने वाले वीडियो का आपको ईजिली नोटिफिकेशन मिलता रहे। फिर मिलते हैं दोस्तों आप सभी से नेक्स्ट टी के वीडियो में। Take care, bye bye.